हेलो एवरीबॉडी, मैं राहुल और आप देख रहे हैं Rahul global science. इस टॉपिक में हम बात करेंगे BAKELITE के बारे में। तो जानते हैं BAKELITE क्या होता है। तो BAKELITE का पूरा नाम फेनॉल फॉर्मल्डिहाइड रेजिन है। इसका दूसरा नाम है फेनॉल फॉर्मल्डिहाइड रेजिन और इसे शॉर्ट में BAKELITE भी बोलते हैं। तो जो फेनॉल BAKELITE होता है फेनॉल और फॉर्मल्डिहाइड के मिक्सचर से बनते हैं, फेनॉल और फॉर्मल्डिहाइड के मिक्सचर से। तो इसके बारे में जानते हैं क्या होता है ये। जो BAKELITE होता है phenol on treatment with formaldehyde in the presence of basic catalyst undergoes condensation polymer to form either a linear or a cross linkage polymer called bakelite. तो जो फेनॉल होता है इसको मिक्स करते हैं फॉर्मल्डिहाइड के साथ एक बेसिक कैटलिस्ट का यूज करके। देखिए यहाँ रिएक्शन में दिखाया गया है कि बेसिक कैटलिस्ट है जिसका नाम है O H, O H minus, O H minus catalyst का यहाँ यूज किया गया है। और बाद में इसका कंडेंसेशन पॉलीमर होता है, मतलब लगातार, अ, सैकड़ों करोड़ों जब इनके पॉलीमर्स जुड़ेंगे तब जाकर बनेगा एक BAKELITE, एक BAKELITE बनता है तब जाकर। यहाँ दिखाया गया है इसके फॉर्मूला के बारे में कि ये फेनॉल, फेनॉल को जब ऐड करते हैं तो ऑर्थो पोजीशन पर C H two O H लगता है और फिर हमें मिलते हैं पारा पोजीशन पर ऑक्सीजन आता है। ये सॉरी पारा पोजीशन पर C H two O H बनता है। अभी भी ये फेनॉल नहीं बना है, हमें फेनॉल आगे बनाना होगा, इसका पॉलीमराइजेशन करना होगा। तो देखिए वो जो ऊपर का समीकरण था, रिएक्शन था, उसका यहाँ पॉलीमराइजेशन होगा। तो जो ऑर्थो पोजीशन पर था ऑर्थो हाइड्रोक्सी मिथाइल फेनॉल, इसका पॉलीमराइजेशन होता है, पॉलीमराइजेशन तो बनते हैं लीनियर पॉलीमर, मतलब एक पॉलीमर बनता है। अब इसका पॉलीमराइजेशन होता है, ये जुटा लीनियर पॉलीमर, ये जुटा, अ, लीनियर पॉलीमर और इसका कोपॉलीमराइजेशन होता है, मतलब करोड़ बार पॉलीमराइजेशन होता है तब जाकर बनते हैं एक तब जाकर ये बनता है BAKELITE. BAKELITE का फॉर्मूला देख सकते हैं आप, यहाँ है सी, ये लंबा चेन BAKELITE का ही है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक सब एक ही में है, BAKELITE इसे बोलते हैं। अब इसके प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ लेंगे कि ये जो सिंथेटिक पॉलीमर है इसके क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। तो यह एक इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर होता है, यह कुचालक होता है, इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर, और यह एक थर्मोसेटिंग की तरह व्यवहार करता है, थर्मोसेटिंग की तरह। अगर इसको ये पहली बार हीट किए हैं तो ये सॉफ्ट हो जाएगा, फिर कोल्ड होगा तो फिर से हार्ड हो जाएगा, और फिर कभी भी कितनों हीट दे देंगे तो सॉफ्ट नहीं होगा, मतलब जल जाएगा लेकिन सॉफ्ट होगा ही नहीं। ये होता है BAKELITE का प्रॉपर्टीज़ है। दो प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़रूरी होते हैं। अब इसके यूजेज के बारे में पढ़ेंगे, क्या-क्या हैं इसके यूजेज। तो इसके यूजेज में सबसे पहले आता है, इसके हम उदाहरण देखकर पढ़ेंगे। इसका यूज किया जाता है जो सॉफ्ट BAKELITE होते हैं उसका यूज किए जाते हैं लकड़ियों पर, लकड़ी को पॉलिश करने के लिए इसका यूज किए जाते हैं। या आपने सुना होगा सनमाइका का, सनमाइका उसको भी बनाने में BAKELITE का ही यूज होता है। वार्निश्ड पॉलिश बनाने में भी उसका यूज करते हैं। फिर जो BAKELITE होता है ये थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है, थर्मोसेटिंग पॉलीमर होता है, हाईली क्रॉस लिंक्ड होता है, मतलब काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। और इस बेसिस पर इसके कई सारे चीज़ें बनाई जाती है, जैसे कंघी बनाई जाती है, कॉम्ब, फॉर्मिका टेबल टॉप बनाई जाती है, इलेक्ट्रिकल स्विच बनाए जाते हैं, ग्रामोफोन्स रिकॉर्ड कैसेट के आप नाम सुनेंगे वो भी बनाए जाते हैं BAKELITE से। इसके एग्जाम्पल्स में देखते हैं, ये जो आप देख रहे होंगे जो सन माइका कहते हैं, ये पूरा BAKELITE का बना होता है, सॉफ्ट होता है। हमारे घरों में या ऑफिसों, ऑफिस ये सब में ये सब टेबल्स यूज किए जाते हैं, ज़मीन पर भी बिछाए जाते हैं और दीवार पर भी लगाए जाते हैं। फिर ये जो डिश आप देख रहे होंगे, डिश इसको भी बनाते हैं BAKELITE से। इसको अगर गलाइएगा तो ये राख बन जाता है, बिल्कुल ही राख। फिर इसके दूसरे एग्जाम्पल्स देखते हैं, ये कैसेट ही है। फिर ये जो टेलीफोन का स्ट्रक्चर है ये भी बने होते हैं BAKELITE से ही बने होते हैं।
फिर ये बेंगल्स देखिए, चूड़ियाँ, ये भी बनी होती है BAKELITE से, काफ़ी हार्ड होता है BAKELITE, काफ़ी हार्ड। फिर ये देखिए, ये इंसुलेटर होने के कारण इसे जो पकड़ने वाले हत्था होते हैं ये भी बनाए जाते हैं, BAKELITE के ही बनाए जाते हैं। फिर जो सॉफ्ट होते हैं, सॉफ्ट BAKELITE होते हैं, उसका यूज ग्लू बनाने में भी होता है, गोंद बनाने में उसका यूज करते हैं उस सॉफ्ट BAKELITE का। फिर इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर होने के कारण या नहीं गलने के कारण इनका यूज किया जाता है हीट और इलेक्ट्रिसिटी को रोकने के लिए इसका यूज किया जाता है, हीट और इलेक्ट्रिसिटी को रोकने के लिए। Thank you.